टूलकिट मामले को लेकर लंबा विवाद छिड़ गया है। इस बीच प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं संबित पात्रा, सुनिए।
वैनिटी प्रोजेक्ट मोदी जी के आ, उसको मोदी जी का घर, मोदी जी का पैलेस, मोदी जी का महल बताना है, ये कल हमने खुलासा किया था और आज उसकी ऑथर का नाम सौम्या वर्मा के रूप में सामने आ रहा है। सौम्या वर्मा आखिर कौन है? आप उसके मैडम के Facebook profile, social media profile इत्यादि में जा सकते हैं, जो मैं आपको दिखा रहा हूं, और उसमें स्पष्ट रूप से लिखा गया है कि सौम्या वर्मा जो है वो office of professor M V Rajeev Gowda, member of parliament, उनसे वो कनेक्टेड है। अर्थात जो एआईसीसी रिसर्च विंग है, जिसको कि हेड प्रोफेसर गौड़ा करते हैं, उनके रिसर्च विंग के साथ वो कनेक्टेड है। आप यहां देख सकते हैं। अब मैं कुछ महत्वपूर्ण तस्वीरें दिखाऊंगा कि ये सौम्या वर्मा जी आखिर कौन है, ताकि कांग्रेस पार्टी सौम्या वर्मा को नकार न दे। आप देख सकते हैं सौम्या वर्मा यहां बैठी हुई हैं दो महत्वपूर्ण लोगों के साथ। वैसे अनेक महत्वपूर्ण लोग हैं, उसमें राहुल गांधी भी शामिल हैं और प्रोफेसर गौड़ा भी शामिल हैं। प्रोफेसर गौड़ा जो एआईसीसी रिसर्च टीम को हेड करते हैं और राहुल गांधी जो उस समय तत्कालीन अध्यक्ष थे कांग्रेस पार्टी के, उनके साथ ये रिसर्च टीम की फोटो, और यूं कहा जाए तो ये जो टूल किट मैनेजर्स हैं उनके फोटो को आप देख सकते हैं। मैं पूरे देश को दिखाना चाहता हूं। मैडम यहां बैठी हैं, उनका नाम सौम्या वर्मा है। आप एक दूसरी तस्वीर भी देख सकती हैं, इसमें भी आप सौम्या वर्मा जी को पूरे रिसर्च एआईसीसी रिसर्च टीम के साथ जो प्रोफेसर राजीव गौड़ा हेड करते हैं, बीच में आप देख सकते हैं प्रोफेसर राजीव गौड़ा बैठे हैं और बाकी पूरी टीम के साथ सौम्या वर्मा जी को भी आप देख सकते हैं इसमें। और भी मैं तस्वीर दिखा रहा हूं, यहां देखिए प्रोफेसर राजीव गौड़ा के साथ सौम्या वर्मा जी बिल्कुल उनके साथ मौजूद हैं और ये पूरी टूल किट गैंग, यहां आप टूल किट गैंग को भी देख सकते हैं। ये वही गैंग है जिन्होंने देश को अपमानित करना, किस प्रकार से सेंट्रल विस्ता को लेकर झूठ फैलाना, वेंटिलेटर्स को लेकर झूठ फैलाना, किस प्रकार मोदी जी के इमेज को टार्निश करने का प्रयास करना, इस सब का जो निर्माता है, जो ऑथर है, वो ये गैंग है। आप आगे भी जो मैंने दिखाया था, मैं इसके कलर्ड पिक्चर को दिखाता हूं। ये सोशल मीडिया प्रोफाइल में सौम्या वर्मा स्पष्ट रूप से कहती हैं कि वो एआईसीसी रिसर्च के साथ जुड़ी हुई हैं और तो और वो राजीव गौड़ा जी के ऑफिस के साथ संबंध रखती हैं। और मैं एक और सोशल मीडिया का पोस्ट दिखाना चाहूंगा जिसमें ये स्थापित होता है। ये एक सोशल मीडिया पोस्ट में लिखा गया है वर्किंग ऑन द मैनिफेस्टो, और ये सोशल मीडिया टीम है जो मैनिफेस्टो टीम थी दिल्ली के चुनाव के समय कांग्रेस पार्टी का। तो वर्किंग सेकेंड फरवरी 2020 का ये पोस्ट है और लिखा हुआ है, and I quote, working on the manifesto of our national capital Delhi has been a cherishing and learning experience.
I owe a lot of Indian National Congress to give youngsters to be part of such an important exercise. Thanks to Professor Rajiv Gowda for his experience and working under the guidance of Mr. Ajay Maken, Mr. Subhash Chopra, Ms. Kiran Walia, Sarmishtha ma'am has certainly been a treat to our minds. But mention that Amitabh, Pooja Chopra Bahri and Soumya Verma and Sonali Thangia are uh, certainly amongst the best colleagues to work for long hours. Congress वाली Delhi manifesto to launch AICC research department. आप खुद देख सकते हैं एआईसीसी रिसर्च डिपार्टमेंट की वो एक अहम हिस्सा ही नहीं बल्कि मुख्य भूमिका में वो रहती हैं सौम्या वर्मा जी। और मुझे बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है, जिस प्रकार से हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने, हमारे पार्टी के बड़े नेताओं ने इस सत्य को जनता के सामने प्रतिपादित किया और कोई राजनीति के लिए नहीं किया, देश के नाम को बदनाम करने के लिए इंडियन वेरिएंट वायरस को इंडियन वेरिएंट का नाम देने का जो होड़ चल रहा है, देखिए इसमें भी प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, ये टूलकिट के तो ऑथर को हमने उजागर किया। और तो और मैं आपको एक और ट्वीट राहुल गांधी का दिखाना चाहता हूं। यह ट्वीट आप देख सकते हैं राहुल गांधी जी का, ये नौ, नौ मई के आसपास का है और इसमें क्या लिखा है, मोविड, कोविड को इन्होंने नाम मोविड दिया है। कल हमने दिखाया था कि राहुल गांधी ने किस प्रकार से इस टूलकिट के माध्यम से इंडियन वेरिएंट नाम को और मोदी स्ट्रेन नाम को आगे बढ़ाने की कवायद की थी। और आज आप खुद देख सकते हैं प्रत्यक्षम किम प्रमाणम मोविड पेंडेमिक, अर्थात पूरे विश्व जिसको कोविड के नाम से जानता है, कहीं ना कहीं एक, एक बिल्कुल कंसर्टेड एफर्ट है कांग्रेस पार्टी का इसमें प्रधानमंत्री जी के नाम और भारत के नाम को घसीटने का। साथ ही आप राहुल गांधी जी के दूसरे ट्वीट भी देख सकते हैं। एक ट्वीट में जो यहां आपके सामने मैं प्रस्तुत करता हूं, ये बहुत पुराना ट्वीट है उनका इस पैंडेमिक के समय का, और उन्होंने उसमें लिखा है कि the Indian corona virus variant reaches Switzerland. जो इंडिया की वेरिएंट है वो अब स्विट्जरलैंड पहुंच गया है और इंडियन कोरोना वायरस, आप सोचिए जो हम कल बता रहे थे प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, वो प्रत्यक्ष मौजूद है। और तो और ये सोनिया जी हैं, सोनिया फेलेरियो, इनके पिताजी एमपी हैं कांग्रेस पार्टी के, और ये खुद लिख रहे हैं, I have named the so called Indian variant the Modi variant in the honour of the person most directly responsible for it. और ये है 9 मई 2021 का, मतलब टूल किट सामने आने से पहले का। और शशि थरूर जी बड़े नेता हैं कांग्रेस पार्टी के, उन्होंने भी इंडियन वेरिएंट कह के अपने कई ट्वीट्स में इस वायरस को संबोधित किया है। तो जो कल हम बता रहे थे वो बिल्कुल एविडेंसेस स्पीक फॉर देमसेल्फ, जो एविडेंस आपके सामने आज हम रख रहे हैं वो अपने आप ही इस विषय को स्थापित करते हैं। और सौम्या वर्मा जो ऑथर हैं, आज ये विषय पूरे देश के सामने स्थापित हो चुका है। मैं इतना ही कहना चाहूंगा और मैं अपील करना चाहूंगा कि आज देश सोनिया जी और राहुल जी से सवाल पूछ रही है कि आखिरकार यह जो Toolkit था उसका ऑथर आज सामने आया है। Soumya Verma, does she work in AICC research wing under Rajiv Gowda और not is the answer which we are seeking. क्या सौम्या वर्मा जी कांग्रेस की कार्यकर्ता हैं? क्या सौम्या वर्मा जी एआईसीसी रिसर्च विंग में काम करती है? क्या सौम्या वर्मा जी राजीव गौड़ा के निहित काम करती है? और क्या वो इस टूल किट की ऑथर नहीं है? कांग्रेस पार्टी इसका जवाब दे। धन्यवाद।